नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? केरला के कोझिकोड एयरपोर्ट पर एक हादसा हो गया। रनवे पर एक एरोप्लेन फिसल गया, जिसकी वजह से खाई में गिर गया और दो टुकड़े हो गए इस प्लेन के। इस हादसे में अभी तक 18 के आसपास लोगों की जान जा चुकी है। देखो, कोझिकोड एयरपोर्ट पे जो रनवे है वो टेबल टॉप रनवे है, मतलब कि पहाड़ी पर है ये रनवे, प्लेटू पर। मान लीजिए ये प्लेटू है और इसके ऊपर रनवे बनाया हुआ है, तो रनवे का जो स्पेस है वो रिलेटिवली कम है। इस प्रकार के और भी टेबल टॉप रनवेज हैं हमारे देश में, जैसे कोझिकोड का केरला में जहां पर यह हादसा हुआ, मैंगलोर कर्नाटक में, शिमला हिमाचल प्रदेश, पक्योंग सिक्किम और सबसे लास्ट में लेंगपुई मिजोरम में। ये सारे टेबल टॉप रनवेज हैं, मतलब प्लेटू के ऊपर रनवे हैं, तो इसलिए स्पेस रिलेटिवली कम है। 2010 में भी मैंगलोर में इस प्रकार का हादसा हो गया था। उस समय तो 150 के आसपास लोगों की जानें चली गई थी। उस समय एक कमेटी गठित की गई थी। आर्टिकल में कहा जाता है उस कमेटी की रिकमेंडेशंस को आज तक सीरियस नहीं लिया गया है। इसी एयरपोर्ट पर पिछले साल एक हादसा होते होते बच गया था। उस समय तो कम से कम 2010 के हादसे की बाद की कमेटी की रिकमेंडेशंस को कंसिडर किया जाना चाहिए था। अब क्वेश्चन ये उठता है कि इस बार आखिरकार ऐसा क्या हुआ, हादसा क्यों हुआ? देखो, पूरी इन्वेस्टिगेशन तो अभी होना बाकी है। ब्लैक बॉक्स को रिकवर कर लिया गया है, जिससे पता लगेगा कि अंतिम समय में पायलट्स ने क्या बातचीत की। बट इनिशियल रिपोर्ट्स ये सजेस्ट कर रही हैं रनवे पर पायलट ने प्लेन एक किलोमीटर आगे उतारा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे प्लेन लैंड करना चाहिए था, लेकिन उस पोजीशन पर प्लेन ने लैंड नहीं किया, एक किलोमीटर आगे लैंड किया। तो देखो, जैसा हमने डिस्कस किया, रनवे ऑलरेडी छोटा है क्योंकि टेबल टॉप रनवे है, और उसके बाद अगर प्लेन एक किलोमीटर आगे लैंड करता है तो स्पेस और भी ज़्यादा कम हो जाएगा। इनिशियल तो रिपोर्ट्स ये सामने आ रही हैं। वैसे कुछ लोगों ने ये भी कहा बारिश काफ़ी ज़्यादा हो रही थी और उसकी वजह से प्लेन जो है फिसल गया।
लेकिन इसके जवाब में आर्टिकल में ये बोला जाता है, अगर देखो बारिश की वजह से प्लेन फिसला तो मानसून सीजन तो अभी भी चल रहा है केरला में, लेकिन इस एयरपोर्ट पर ऑपरेशंस को अभी बंद नहीं किया गया है। अगर बारिश एक रीजन होता तो सरकार ऑपरेशंस को बंद कर देती। हर एक हादसा अगर इस प्रकार का होता है हमारे देश में तो हमारा ट्रैक रिकॉर्ड जो है एयर सेफ्टी से संबंधित वो देखो खराब होता है। तो इसका परिणाम ये होता है कि कुछ दूसरे देश हमारे देश में फ्लाइट्स भेजने से कतराते हैं। जैसे पाकिस्तान का एग्जाम्पल आप ले लीजिए, पाकिस्तान में कराची में अभी जो हादसा हुआ था उसके बाद पाकिस्तान के मिनिस्टर ने एक इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट दी कि ऑलमोस्ट आधे पायलट्स का जो लाइसेंस है हमारे देश में वो फर्जी है। उसके बाद एकदम से पाकिस्तान में फ़्लाइट्स भेजना बंद कर दिया गया विभिन्न देशों के द्वारा। मतलब पाकिस्तान की काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती हुई इस मामले में। तो सरकार ने वैसे क्या किया है, एकदम से अगले ही दिन ऑपरेशंस स्टार्ट कर दिए ताकि वर्ल्ड में ये संकेत ना जाए इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड खराब है। तो इंडिया नॉर्मेलसी दिखाना चाहता था कि सब कुछ सामान्य है। बट इसके जवाब में राइटर ये बोलते हैं कि कम से कम देखो सेफ्टी के मामले में कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इंडिया ये दिखाना चाहता है सब कुछ सामान्य है, अच्छी बात है, बट वेरियस जब ऑडिटिंग एजेंसीज ऑडिट करेंगी कि कैसी सेफ्टी है इंडिया के एयरपोर्ट्स पर, तब ऐसा ना हो कि हमारी किरकिरी हो जाए। तो इसलिए आवश्यकता ये है कि ऐसे जो टेबल टॉप रनवेज हैं हमारे देश में, वहाँ पर प्रॉपर सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया जाए ताकि फ्यूचर में इस प्रकार का कोई भी हादसा अवॉइड किया जा सके।
इस डिस्कशन में फ़िलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.